Hello friends, upsc exam by ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो, आज हम Medieval History का लेक्चर नंबर 34 स्टार्ट करने जा रहे हैं। So cultural and religious development के बारे में देखेंगे। सो, इसके यहाँ पे ऑलरेडी दो लेक्चर्स मैंने लेक्चर नंबर 19 एंड 20 अपलोड कर दिए हैं। सो, यहाँ पे हमने दिल्ली सल्तनत तक यहाँ पे सब कुछ देखा था। जो Satish Chandra की बुक है उसमें आई थिंक चैप्टर नंबर 11 है, तो वो हमने कवर कर लिया था। उस, उसके आगे हम मुगल्स के बारे में यहाँ पे जानेंगे। सो, यहाँ पे टॉपिक्स ये सभी टॉपिक्स यहाँ पे कवर किए जाएंगे। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले बायोलिस। बायोलिस क्या होते हैं? सो, बायोलिस यहाँ पे एक स्टेप वेल्स होते हैं। सो स्टेप वेल्स आपको यहाँ पे इस प्रकार से देखने को मिलेंगे, मतलब कि जैसे स्टेप वेल्स मतलब पौड़ियाँ लगी होती हैं नीचे जाने के लिए, नीचे पानी भर के लाया करते थे। सो, यहाँ पे जो हवेलीज हुआ करती थी आ, पहले के समय में, जैसे हरियाणा, गुजरात, यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी। सो, यहाँ पे ये थी, ठीक है, बायोलिस। आगे हम इसके बारे में देखेंगे। कोलोनेट्स, कोलोनेट्स क्या होते हैं यहाँ पे? सो, यहाँ पे एक पिलर्स टाइप होते हैं, यहाँ पे उनके बीच में इक्वल यहाँ पे स्पेस देखने को मिलेगी। सो दिस वन यहाँ पे कॉलोनेट्स आप इस प्रकार से देख सकते हैं। सो पिलर्स यहाँ पे इक्वल स्पेस देखने को मिलेंगी, इन्हें कॉलोनेट्स बोला जाता है। उसके बाद मिनारेट्स। मिनारेट्स क्या होते हैं? एक मीनार होते हैं यहाँ पे, जैसे कि कुतुब मीनार हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार के ये जो मीनार्स आपको देखने को मिलेंगी। उसके बाद मोटिव्स। मोटिव्स क्या होते हैं यहाँ पे? डिज़ाइन या पैटर्न्स होते हैं। सो आपको इस प्रकार के मोटिव्स देखने को मिलेंगे, ये होते हैं डिज़ाइन, ठीक है, यहाँ पे। सो पैटर्न यहाँ पे डिज़ाइन ये इस प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद मोसैक्स। मोसैक्स क्या होते हैं यहाँ पे? पिक्चर्स या पैटर्न्स होते हैं। यहाँ पे छोटे छोटे जो पीस होते हैं ग्लास के, स्टोन के, ठीक है, उनसे यहाँ पे अलग अलग कलर्स के मिलके बने होते हैं। सो ये आपको देखने को मिलेंगे। सो दिस वन, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं छोटे छोटे यहाँ पे स्टोन या जो ग्लास के यहाँ पे पत्थर, ठीक है, छोटे छोटे टुकड़े होते हैं, उनसे मिलके ये बने होते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। उसके बाद म्यूजीन। म्यूजीन क्या होते हैं यहाँ पे? सो मैन जो मुस्लिम्स को यहाँ पे प्रेयर के लिए बुलाते हैं, ठीक है, जो मीनार के ऊपर यहाँ पे खड़े होके, सो मॉस्क में, सो ये देखने को मिलेंगे। उसके बाद मुराल। मुराल पेंटिंग्स क्या होते हैं यहाँ पे देख लेते हैं। सो मुराल पेंटिंग्स आपको इस प्रकार के यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो बहुत ज़्यादा जो डिवोटीज़, कृष्णा के जो डिवोटीज़ यहाँ पे भक्त थे, उनके द्वारा इस प्रकार की बहुत सारी इमेजेस यहाँ पे पेंटिंग्स बनाई जाती थी। सो मेनली ये वॉल के ऊपर बनाई जाती थी। सो इसे बोला जाता है मुराल पेंटिंग्स। उसके बाद यहाँ पे पियट्रा ड्यूरा, तो यहाँ पे एक डेकोरेटिंग स्ट्रक्चर स्टाइल होता है यहाँ पे। सो फ्लोरल डिज़ाइंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। So precious semi precious stones का यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो ये आपको देखने को मिलेंगे दिस वन। तो इस प्रकार के आपको ये देखने को मिलेंगे पिएट्रा ड्योरा। तो ये जो आपको डिज़ाइन वगैरह ये देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो लास्ट यहाँ पे शिकारास, शिकारास यहाँ पे क्या होता है, एक मीनार टाइप यहाँ पे देखने को मिलेगा स्ट्रक्चर्स, जो कि जो टेंपल होता है यहाँ पे सेंट्रल श्राइन या जो मेन श्राइन यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो दिस वन, तो यहाँ पे इसे क्या बोला जाता है, शिकारा बोला जाता है। सो ये भी हम देख लेते हैं। सो शिकारा, जैसे यहाँ पे टेम्पल, टेम्पल का ये वाला जो, अ, मीनार लाइक स्ट्रक्चर होती है, सो इसे बोला जाता है शिकारा, ठीक है। तो अलग-अलग यहाँ पे इमेजेस में आपको अलग-अलग इसके पैटर्न या टाइप्स देखने को मिलेंगे। So this one is called shikara. तो यहाँ पे ये जितने भी इमेजेस हैं यहाँ पे मैं इसे नोट्स में इंट्रोड्यूस नहीं करूँगा, जस्ट यहाँ पे मैं वीडियो में ही इसे इंट्रोड्यूस किया है, क्योंकि अदरवाइज नोट्स बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएंगे अगर ये छोटी-छोटी बातें मैं नोट्स में इमेजेस यहाँ पे इंक्लूड करने लग गया तो। सो मुराल पेंटिंग्स अगर देखें तो जो आउटर और इनर, इनर वॉल्स यहाँ पे हवेलीज की होती थी यहाँ पे, उसमें बहुत ज़्यादा ये पेंटिंग्स बनाई जाती थी। सो गोल्ड सिल्वर लीव्स यहाँ पे या मिरर पीसेस का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था डेकोरेशंस के लिए। और यहाँ पे जो लोग हैं वो जैसे कि जो कृष्णा के जो भक्त हैं, सो उनके द्वारा बहुत ज़्यादा इस प्रकार की यहाँ पे जो पेंटिंग्स हैं मेनली जो कृष्णा की लाइफ से जुड़ी हुई है वो बनाई जाती थी। ब्यूटीफुली यहाँ पे डिज़ाइन इन लोगों के द्वारा की जाती थी। और यहाँ पे जो हवेली जैसलमेर, तो पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं। सो इस प्रकार की यहाँ पे पेंटिंग्स आपको मुराल पेंटिंग जिन्हें बोला जाता है बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगी इस टाइप की। क्लियर है। और यहाँ पे जो हवेली जैसलमेर में देखने को मिलेगी ये तो पूरे विश्व में फेमस है। यहाँ पे डेंस इंटरलॉकिंग स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि किस प्रकार की यहाँ पे हवेलीज इनके द्वारा यहाँ पे बनाई जाती थी। डेंस इंटरलॉकिंग यहाँ पे देखने को मिलेगी, मतलब कि इस प्रकार की कारीगरी होती थी कि यहाँ पे कोई भी अंदाजा नहीं कर सकता यहाँ पे, ठीक है। इस प्रकार की बहुत सारी आपको, अ, हवेलीज यहाँ पे जैसलमेर में देखने को मिलेगी। सो यहाँ पे डिज़ाइन की जाती थी यहाँ पे इसी प्रकार से कि यहाँ पे जो हीट और डस्ट है वो अंदर ना आ सके, ठीक है। तो इस प्रकार से इन्हें डिज़ाइन किया जाता था। सो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे बाउलिस। सो यहाँ पे जो वेल्थी रूलर्स हुआ करते थे हरियाणा गुजरात के, उनके द्वारा बायोलिस बनाई जाती थी मिडीवल टाइम्स में। सो यहाँ पे अंडरग्राउंड वाटर स्ट्रक्चर हुआ करते थे, पानी भर के ये लाया करते थे, ठीक है। तो इस प्रकार के, तो यहाँ पे सदर्न ईस्टर्न हरियाणा में ये बहुत सारी देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो इस प्रकार की यहाँ पे बायोलिस थी। उसके बाद आर्किटेक्चर यहाँ पे मुगल पीरियड के दौरान यहाँ पे दिल्ली सल्तनत के बाद मुगल एम्पायर यहाँ पे आया था, ठीक है। हमने डिटेल में इनके बारे में देखा था। सो इन्हों के द्वारा जो स्टाइल यहाँ पे मुगल्स के द्वारा अडॉप्ट किया गया था, ये कॉम्बिनेशन होता था यहाँ पे पर्शियन इंडियन प्रोविंशियल आर्किटेक्चर का, ठीक है, तीनों का यहाँ पे कॉम्बिनेशन। उसके बाद बाबर के बारे में देख लेते हैं। बाबर के द्वारा यहाँ पे जैसे कि पैलेस जो बनवाए जाते थे, गार्डन्स यहाँ पे भी हुआ करते थे, ठीक है। सो आगरा, धौलापुर, सिकरी, ये सारे पैलेस यहाँ पे बनवाए गए थे। सो यहाँ पे जो मॉस्क यहाँ पे पानीपत में भी बनवाई गई थी यहाँ पे बाबर के द्वारा। सो पानीपत में जो मॉस्क बनवाई गई थी, सो आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगी। तो उसके बाद हुमायूं, हुमायूं यहाँ पे जैसे कि हमने देखा था कि यहाँ पे इनके द्वारा 1530 से लेके 40 तक रूल किया गया था, फिर 55 से लेके 56 तक रूल किया गया था।
ठीक है, लास्ट में एक साल रूल किया गया था यहाँ पे, लाइब्रेरी से ये गिर गए थे यहाँ पे, ठीक है, पौड़ियों से जब, तो ये ज़्यादातर समय जो था वो बाहर यहाँ पे एग्जाइल में रहे थे, मतलब यहाँ पे देश से बाहर रहे थे, क्योंकि यहाँ पे शेरशाह सूरी, ठीक है, ये हमने बताया था यहाँ पे डिटेल में देखा था, ठीक है, तो इसी वजह से यहाँ पे इतना कुछ यहाँ पे इन्होंने नहीं बनवाया था अपने समय में। उसके बाद अकबर के बारे में देखिए, यहाँ पे इनके द्वारा जो हुमायूं की टॉम बनवाई गई थी, ठीक है, मकबरा बनवाया गया था। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं हुमायूं का जो मकबरा, ठीक है, अगर हम यहाँ पे दूर से देखें तो यहाँ पे इस प्रकार के आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। तो ऊपर यहाँ पे, ठीक है, नीचे यहाँ पे बनवाया जाता था, ठीक है, ऊपर मतलब डबल स्टोरी टाइप यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे चीज़ बनवाई गई थी ये। तो पर्शियन क्राफ्ट्समैन यहाँ पे बुलवाए गए थे टॉम बनवाने के लिए। तो यहाँ पे फर्स्ट एग्जाम्पल डबल टॉम्ब यहाँ पे देखने को मिलेगी इंडिया में, भारत में पहली बार डबल टॉम्ब देखने को मिलेगी, ठीक है। डबल टॉम्ब स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे फर्स्ट फ्लोर यहाँ पे सेकंड फ्लोर के ऊपर यहाँ पे बनाया गया, कितनी अद्भुत यहाँ पे शानदार वे के साथ यहाँ पे ये बनवाया गया था, तो इसलिए यहाँ पे तो फोर्ट पैलेस यहाँ पे आगरा में बनवाए गए थे, यहाँ पे बहुत फेमस यहाँ पे थे ये भी, ठीक है। सो आगरा का किला तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सो दिस वन. उसके बाद यहाँ पे रेड सैंडस्टोन से यहाँ पे मेनली बनवाया गया था, सो बहुत ही शानदार यहाँ पे इसके गेट्स हुआ करते थे। और यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन थी यहाँ पे न्यू कैपिटल सिटी फतेहपुर सीकरी, ठीक है, फतेहपुर सीकरी यहाँ पे एक जो बनवाया गया था यहाँ पे अकबर के द्वारा, ये भी बहुत ज़्यादा शानदार था। ग्रेटेस्ट आर्किटेक्चर अचीवमेंट यहाँ पे अकबर के द्वारा यहाँ पे दी गई थी फतेहपुर सीकरी को यहाँ पे। तो ये जो सिटी पैलेस यहाँ पे बनवाया गया था कम्प्लीटली रेड सैंडस्टोन से बनवाया गया था, 1571 से लेके 85 तक यहाँ पे बन के तैयार हो चुका था। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं, सो कैपिटल जो सिटी फतेहपुर सीकरी यहाँ पे दिस वन इस प्रकार से थी। तो इसका यहाँ पे बुलंद दरवाज़ा यहाँ पे फतेहपुर सीकरी, ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। क्लियर है। सो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो ये हम यहाँ पे कर चुके हैं सब कुछ, यहाँ पे आप देख सकते हैं this one, this one. So next, so next यहाँ पे प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की ज़रूरत नहीं है। सो नेक्स्ट यहाँ पे जहांगीर के बारे में देख लेते हैं। सो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बिल्डिंग जो इन्होंने अपने समय में बनवाई थी, एक तो था यहाँ पे अकबर का जो मक-, मकबरा बनवाया था यहाँ पे सिकंदरा में, ठीक है। सो यहाँ पे और एक बनाया था यहाँ पे इतिमद उद्दौला, तो इनका यहाँ पे मकबरा, ठीक है। यहाँ पे जो इनकी पत्नी थी नूरजहां, तो नूरजहां के फादर थे यहाँ पे ये, ठीक है, तो उन्हें एक टाइटल दिया गया था। सो इनका रियल नेम क्या था ये आप लोगों ने नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। तो मैंने जहांगीर वाला जो लेक्चर था उसमें मैंने डिटेल में बताया था यहाँ पे अलग अलग क्या क्या स्टोरीज थी इनके पीछे, ठीक है। तो यहाँ पे मकबरा, अकबर का मकबरा आपको इस प्रकार का देखने को मिलेगा, और यहाँ पे जो इतिमद उद्दौला, यहाँ पे इनका जो मकबरा था ये इस प्रकार का देखने को मिलेगा।
क्लियर है। सो यहाँ पे नूर जहान के फादर हुआ करते थे ये। तो यहाँ पे बहुत ही शानदार वे के साथ यहाँ पे कम्प्लीटली मार्बल के साथ बनवाया गया था यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे जो लेस का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया था यहाँ पे पीट्रा ड्योरा यहाँ पे, ठीक है, जो ये डिज़ाइन यहाँ पे दिया गया था, सो ये दिस वन था। उसके बाद शाहजहाँ के बारे में देखें, सो यहाँ पे जो बिल्डिंग्स यहाँ पे बनवाई गई थी, यहाँ पे एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन था पर्शियन और सेंट्रल एशियन आर्किटेक्चर का। सो यहाँ पे जो फीचर्स देखने को मिलेंगे, सिमिट्री देखने को मिलेगी, यूनिफॉर्मिटी देखने को मिलेगी, वाइट मार्बल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया था यहाँ पे मोटिव्स के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग डिज़ाइन यहाँ पे इनके द्वारा यूज़ किए गए थे। सबसे पहले अगर हम ताजमहल की बात करते हैं, सो ताजमहल शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था, आगरा में लोकेट, यहाँ पे यमुना नदी के किनारे देखने को मिलेगा। सो मेनली ये जो इनकी पत्नी थी मुमताज महल, उसकी याद में इन्होंने बनवाया था, जो कि, अ, 1631 में यहाँ पे मर गई थी जब वो अपने फोर्टीन यहाँ पे बच्चे को जन्म दे रही थी, ठीक है। तो ये हमने डिटेल में स्टोरी देखी थी क्या थी। सो ताजमहल यहाँ पे इसे जो सात यहाँ पे अजूबे हैं पूरे विश्व में, उनमें से एक माना जाता है ताजमहल को। तो यहाँ पे 20 स्टोरी बिल्डिंग यहाँ पे देखने को मिलेगी। सो कंस्ट्रक्शन ताजमहल की 1631 में शुरू हुई थी, 22 साल लगे थे, 53 में ये बन के कंप्लीट हो चुका था, ठीक है। तो यहाँ पे आखिरी सालों में यहाँ पे जो शाहजहाँ को यहाँ पे कैद कर लिया गया था, ठीक है। तो ये सारी स्टोरी हमने पहले पढ़ चुके हैं। सो 20,000 वर्कर्स यहाँ पे बुलवाए गए थे, यहाँ पे India, Central Asia, even Europe से भी यहाँ पे वर्क करने के लिए बुलाए गए थे। ईशा खान यहाँ पे चीफ आर्किटेक्चर यहाँ पे हुआ करती थी ताजमहल की। तो ऐसा यहाँ पे इन्फॉर्म्ड यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिलती है दीवान अफरीदी से। सो मटेरियल यहाँ पे जो यूज़ किया गया ताजमहल को बनाने के लिए, red sandstone, silver, gold, carnelian, jasper, moonstone, jade, lapis lazuli, green colour, blue colour के स्टोन देखने को मिलेगा, कोरल हो गया, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों का यूज़ किया गया था यहाँ पे। सो भारत से, सेंट्रल एशिया से ये सब कुछ मंगवाए गए थे। वाइट मकराना मार्बल इसका इस्तेमाल किया गया था, जोधपुर से यहाँ पे मंगवाए गए थे, ट्रांसपोर्ट किया गया था मेनली जो बेड़ा था यहाँ पे 1000 एलिफेंट्स का, ठीक है, उसकी मदद से यहाँ पे लाया गया था। बहुत सारे प्रेशियस स्टोन्स का यहाँ पे इस्तेमाल किया गया था जो मेनली यहाँ पे यूज़ किए गए थे, यहाँ पे ताजमहल में जड़े गए थे। यहाँ पे Golconda, Punjab, Baghdad, Egypt, Russia, China, Afghanistan, Ceylon, ठीक है, श्रीलंका का पुराना नाम पर्शिया, तो यहाँ से देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे जो सिलेंडर और टेपरिंग टावर्स या पिलर्स जो मिनरेट्स, ठीक है, जो मीनार यहाँ पे, अ, कॉर्नर पे यहाँ पे देखने को मिलेगी चार यहाँ पे, तो ये दिस वन, ठीक है। तो यहाँ पे ये थोड़े से बाहर की तरफ, यहाँ पे बिल्कुल सीधे नहीं है, यहाँ पे ये थोड़े से बाहर की तरफ यहाँ पे टिल्टेड देखने को मिलेंगे यहाँ पे ये जो मीनार्स है। सो यहाँ पे बिल्कुल सोच समझ के यहाँ पे बनवाया गया था। क्यों बनवाया गया था, ठीक है, यहाँ पे ये जो क्वेश्चन, अ, इंटरव्यू के पर्प-, अ, पर्पस के रिगार्डिंग यहाँ पे पूछा जा सकता है यहाँ पे, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए।
कि यहाँ पे बिल्कुल सीधे नहीं है, यहाँ पे ये जो मीनार है यहाँ पे थोड़े टिल्टेड है। जैसे कि अगर अर्थ को एक आया तो अर्थ को एक अगर भूचाल आता है तो ये जो मेन बिल्डिंग है इसके ऊपर ना गिरे ये, तो इसलिए यहाँ पे थोड़े बाहर की तरफ इन्हें टिल्ट रखा गया था कि अगर भूचाल आता है, अर्थ को एक आता है तो ये बाहर की तरफ गिरे, ठीक है। तो इसके पीछे ये कारण था। तो एक और यहाँ पे डायग्राम ली गई है ताजमहल की, तो चाहो तो आप इससे वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं क्या क्या है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे प्योर वाइट मार्बल का भी इस्तेमाल यहाँ पे किया गया था। यहाँ पे ज़्यादा इंप्रेसिव डेको डेकोरेटिव फीचर्स यहाँ पे बिल्डिंग के क्या है कि डेलिकेट मार्बल स्क्रीन्स यहाँ पे देखने को मिलेगी, बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे, और छतरी यहाँ पे जो बनवाई गई हैं, ठीक है। और यहाँ पे पिएट्रा ड्योरा यहाँ पे वर्क यहाँ पे वॉल्स के ऊपर देखने को मिलेगा, ठीक है। छतरी मतलब कि यहाँ पे ये जो कारीगरी, ठीक है, देखने को मिलेगी। सो यहाँ पे अलग ही तरह का यहाँ पे बनवाया गया था इनके द्वारा। सो अगर आपको नोट्स चाहिए बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट सेक्शन में नंबर गिवन है, मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे रिस्टोरेशन ऑफ द ताजमहल। तो यहाँ पे जो ब्रिटिश सोल्जर्स या गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे इन्होंने डैमेज किया था यहाँ पे ताजमहल को। तो यहाँ पे जो प्रेशियस स्टोन थे, लैपिस लजूली थी, वो अपने साथ ले गए थे 1857 में। तो एंड ऑफ द नाइनटीन सेंचुरी जो लॉर्ड कर्जन थे यहाँ पे इन्होंने आज्ञा थी कि इसे फिर से तैयार करने के लिए ताजमहल को। तो ये 1908 में यहाँ पे कंप्लीट हुआ था। सो एक लार्ज लैंप भी यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है, यहाँ पे जो अंदर यहाँ पे चैम्बर है, तो यहाँ पे ये मेल खाएगा यहाँ पे कैरो जो मॉस्क है वहाँ पे जो लैंप है उसके साथ आपको देखने को मिलेगा। और चार बाग भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे ब्रिटिश स्टाइल में, यहाँ पे जो लॉन टाइप यहाँ पे बनवाया गया था। सो आज के समय में भी यह आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार का यहाँ पे ये जो बाग यहाँ पे इसके आगे पीछे देखने को मिलेगा, ठीक है। बहुत ही शानदार यहाँ पे कारीगरी। सो दिस वन. तो एक चीज़ और है यहाँ पे मोती मस्जिद, यहाँ पे बहुत सारी जो मस्जिद बनवाई गई थी यहाँ पे, उनमें से एक मोती मस्जिद भी था जिसे पर्ल मॉस्क भी बोला जाता है, ठीक है, आगरा फोर्ट में। तो ये हम यहाँ पे पहले देख चुके हैं, जो पहले हमने चैप्टर्स देखे थे उसमें मैंने डायग्राम्स के साथ सब कुछ यहाँ पे बताया था। रेड फोर्ट के बारे में देखें तो यहाँ पे यमुना नदी के किनारे आपको देखने को मिलेगा दिल्ली में मार्वलस फोर्ट, यहाँ पे इसे रेड फोर्ट या लाल किला के नाम से भी जाना जाता है। सो मेनली लाल कलर के जो स्टोन्स है उनसे मिलके बना था। यहाँ पे सिक्सटीन थर्टी नाइन में शुरू किया था और फोर्टी एट में ये बन के तैयार हो चुका था। सो यहाँ पे जो फोर्ट है यहाँ पे शाहजहाँ के द्वारा बनवाया गया था। जब यहाँ पे जो नई सिटी यहाँ पे बनवाई गई थी शाहजहानाबाद, ठीक है, तब यहाँ पे इसकी भी स्थापना करी गई थी। सो फोर्ट यहाँ पे न्यू सिटी का ही एक हिस्सा था, यहाँ पे इरेगुलर ऑक्टागन की शेप में ये बनवाया गया था। सो यहाँ पे रेड लाल किला आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा। अगर हम ऊपर से देखें तो आपको इस प्रकार से ये देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो अलग अलग यहाँ पे इसके अंदर यहाँ पे बहुत सारी अलग अलग स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगी, जैसे दीवाने आम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एक पब्लिक ऑडियंस हॉल हुआ करता था, रेक्टेंगुलर हॉल हुआ करता था, यहाँ पे रेड सैंड स्टोन से ही मिलके बना था। दीवाने खास यहाँ पे ये प्राइवेट ऑडियंस हॉल हुआ करता था। सो हाईली ऑर्नामेंट पिलर्ड हुआ करता था। फेमस पीकॉक थ्रोन भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। रंग महल यहाँ पे, सो पैलेस यहाँ पे वुमेन के लिए रॉयल हाउस होल्ड्स, ठीक है, सो ये देखने को मिलेगा। शाह बुर्ज यहाँ पे स्ट्रक्चर जो थी यहाँ पे इंपीरियर के द्वारा यहाँ पे झरोखा दर्शन दिए जाते थे, मतलब बालकनी के ऊपर खड़े होके वो लोगों को दर्शन दिया करते थे यहाँ से, ठीक है। तो ये था यहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे औरंगजेब के बारे में देखें तो औरंगजेब यहाँ पे सिंपल लाइफस्टाइल इनके द्वारा जिया गया था, ठीक है। तो ये क्या करते थे, लोगों के द्वारा जो पैसा था उनका टैक्स का उसे इस्तेमाल नहीं किया करते थे, ये अपना खर्चा खुद ही चलाया करते थे। सो एक तो यहाँ पे काम इनके द्वारा अलग से किए जाते थे, ठीक है। वो हमने औरंगजेब के चैप्टर में देखा था। सो इनका कोई इंटरेस्ट नहीं था यहाँ पे क्रिएटिव आर्ट्स या आर्किटेक्चर्स में बनवाने के लिए, ठीक है। जितना भी इन्होंने सामान बनवाया वो कॉपी थी यहाँ पे मेनली पुराने वाले की, ठीक है। तो जैसे कि इनके द्वारा यहाँ पे जो इनकी वाइफ थी यहाँ पे राबी, राबिया दुरानी, तो इनका मकबरा बनवाया गया था यहाँ पे, जिसे बीबी का मकबरा बोला जाता है, ठीक है। तो ये ताजमहल की कॉपी थी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा बीबी का मकबरा, दिस वन, मोती मस्जिद इनके द्वारा बनवाया गया था। और यहाँ पे एक बादशाही मस्जिद लाहौर में ये बनवाई गई थी, ठीक है। तो दिस वन ये आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा। सो यूनेस्को के द्वारा ताजमहल, फतेहपुर सीकरी, हुमायूं का जो मकबरा, रेड फोर्ट, इसे यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट यहाँ पे घोषित किया गया है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ पे इतना समझ में आया होगा। सो इसी के साथ यहाँ पे चैप्टर फिनिश होता है। इसके बाद यहाँ पे दो पार्ट और आएंगे, दो पार्ट मतलब कि यहाँ पे जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम यहाँ पे जो भक्ति मूवमेंट के बारे में देखेंगे, सूफीज़्म के बारे में नेक्स्ट में देखेंगे, ठीक है। ये ऑलरेडी बन चुके हैं तो इसे भी मैं कल या परसों अपलोड कर दूंगा दोनों को, ठीक है। तो यहाँ पे Medieval हिस्ट्री हमारी फिनिश हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर देना, अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, हैव अ फैंटास्टिक डे।